दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं हेड़फोन के बारे में आप यहाँ पर देख पारे हैं मेरे टेबल पर बहुत सारे हेड़फोन्स रखे हुए हैं इन में से कुछ एक ही ब्रांड के दो हैं कुछ एक हैं अलग-अलग हैं अलग-अलग मॉडल्स हैं यह क्यों हैं हम क्यों इन ही यूज़ करते हैं क्यों मैंने इन ही मंगाया और क्यों हम लोग इसे ही यूज़ करते हैं इसके बारे में हम लोग पूरी डिटेल्स में समझेंगे इसमें से कुछ हैड़फोन ऐसे हैं जो माइक के साथ हैं यानि खास करके गेमिंग के लिए, गेमिंग पर्बस के लिए हैं, कुछ मॉनिटरिंग हेड़फोन हैं जो साउंट के लिए, इस पे चैनली साउंड को कि हमें सेट करना होता है, उस काम के लिए है यानि आडियो एरिटिंग के लिए है तो ये सारे परपस के लिए हम लोग ये हैड़फोन यूज़ करते हैं Actually market में बहुत सारे हैड़फोन आपको देखने को मिल जाएंगे बहुत सारे ब्रांड लेकिन हम लोग बजट में बिहतर क्वालिटी का हैड़फोन बाय करने की कोसिस करते हैं जिसमें कम बजट में हमें अच्छा से अच्छा हमें आउटपुट मिल सके और हम एक अच्छा कम ही बजट में एक अच्छा सा हैड़फोन खरीच सके उससे हम अपना काम चला सकें, ने तो कहने के लिए तो unlimited prices हैं, unlimited models हैं, तो हम उन पर नहीं जाएंगे, हम कौन सा यूज करते हैं, हम उस पर बात करेंगे, समझने के लिए वीडियो के साथ लास्तक बने रहें, पहली बार चैनल पर आ गए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, सबसे कम दाम से स्टार्ट करते हैं, तो सबसे कम दाम में, अगर हम बात करें, तो सबसे पहले ये आ जाता है, जेब्रोनिक्स का जेक प्रो मॉडल है ये, और ये RGB के साथ में है, और वॉल्यूम भी इसके अंदर आ जाता है, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, तो USB है, और माइक भी है, आप ये देख पाएंगे, ये माइक इसके अंदर आ जाता है, ये जादे हम उस तरीके का डीटेल समबात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे बिल्कुल भी प्रेक्टिकली, तो इसमें आप देख सकते हैं कि USB मिल जाता है, और USB में अगर हम सप्लाई देते हैं, तो ये इस तरीके से RGB में कनवल्ट हो जाता है, RGB लाइट जलती है, और बहुत ही खुबसूरत दिखता है, अब हम बात करते हैं साउंड की, साउंड क्वालिटी की अगर हम बात करें, तो अगर आप कोई इससे पहले एयरफोन यूज़ कर रहे हैं, तो एयरफोन के बाद अगर डायरेक्ट आप हेडफोन पर सिफ्ट होते हैं, तो उस वक्त इसकी आवाज आपको बहुत अच्छी लगने वाली है, क्योंकि इसके अंदर बेस बहुत अच्छा आएगा, और ट्रेवल भी बहुत अच्छा आता है, और माइक का भी आपको फंक्शन मिल जाता है, और साथ में ही इसके साथ में कनेक्टर मिलता है, USB Type-C to 3.5, तो मुबाइल से भी आप कनेक्ट करके जो है, आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो किसी भी तरीके से जो है, आप इसको यूज कर पाएंगे RGV के साथ में, अगर हम प्राइस की बात करें, तो ये करीब 900 से 900 या 1000 पे 900 से 1000 रुपे के अंदर जो है, ये मिल जाता है, लेकिन इस बजट के आसपास की अगर हम बात करें, बजट के अंदर आने वाला, तो इस बजट में बिलकुल सही है, अगर कम बजट में 1000 रुपे के अंदर अंदर चाहिए, तो ये जेब्रोनिक्स का ये मॉडल बहुत अच्छा हो सकता है, इन सभी का मैं लिंक देदूँगा डिस्किप्शन में, पहले आप लोग समझ लें कि कौन सा आपके लिए बहतर हो सकता है, और बाकी जो है, मॉडल्स इसका अटमेटिक है सेटिंग वगरे हो जाएगा, जितना आपके हेड़ पर सेट होने लाइक रहेगा, और अल्रेड़ी जो है, इसके अंदर एलास्टिक है, वो सेट हो जाता है, यानि बहुत अच्छे से बैट जाता है, हेड़ पर सेट हो जाता है, और माइक भी इसकी फ्लेक्सिवेल्टी अच्छी है, ठीक ठाक है, और अच्छा भी कैच करता है, सुनाने का कोई मतलम नहीं है, क्योंकि सुनाने पर जो है वीडियो में कोई अंतर समझ में नहीं आता, इसलिए जिन लोगों को एयरफोन के बाद सिधा हेड़फोन पर जाना है, बजट कम है, तो इसे बिल्कुल कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन अगर हम इन सब हेड़फोन के हिसाब से अगर हम कंपेरिजन करें, तो इन में से कोई साबी कोई अगर हेड़फोन यूज़ कर रहा है, और उसके बाद जब इस पर आएगा, जब रोनिक्स के इस मॉडल पर आएगा, तो उसे ये बिल्कुल भी पसंद आने वाला नहीं है, लेकिन हाँ, एयरफोन से डारेक्ट जब जाएगा, तो उसे बहुत अच्छा लगेगा, कि हाँ हम एक अच्छा सा हेड़फोन यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर थोड़ा सा क्वालिटी में उतना मज़ा नहीं आता है, क्योंकि हम लोग मॉनिटरिंग हेड़फोन यूज़ करते हैं, तो उसके हिसाफ से जब हम कंपेर करते हैं, तो उतना मज़ा नहीं आता, तो एक तो ये रहा, जो कि 900,000 रुपे के आसपास में आपको मिल जाएगा, इसके बाद हम माइक वाले ही हेडफोन की बात कर लेते हैं, गेमिंग्स वाले की ही बात कर लेते हैं, बाकि कुशन वागेरे जो है इसका ठीक ठाक है, सॉफ्ट है, कोई दिक्कत नहीं है, आपके कान दर्द नहीं होंगे, और कान को बिल्कुल भी अंदर ही ले लेता है, इसलिए कोई प्रब्लम नहीं है, इससे जब हम उपर जाते हैं, तो हमने मगाया था काफी रिभ्यू देखने के बाद, दो मॉडल, दो अलग-अलग मॉडल हैं, XA का, XA E900 और XA E900 Pro, इसके अंदर दो मॉडल हैं हमारे, यह दोनों ही अलग-अलग मॉडल हैं, एक Pro मॉडल है, और एक जो है, नॉर्मल E900 मॉडल है, अगर हम दोनों के अंदर differences की बात करें तो अगर हम पहले sound की बात कर लेते हैं तो sound में believe कीजिए sound इतना ultimate है कि हमने कई सारे सुने हुए है normal और जो branded के sony बगरे के आते हैं वो भी हमने सुने हुए है उसमें और इसके अंदर practically अगर compare करेंगे तो बहुत खास अंतर आने वाला नहीं क्योंकि sound इसका बहुत ही ultimate है इसमें अगर हम ये E900 की बात करें तो इसके अंदर सिर्फ जो है आपको 3.5 मिलता है connector और उसके साथ में आपको volume मिल जाता है और इसके अंदर आपको जो है mic enable disable करने के लिए एक चोटी सी button मिल जाती है जिससे mic use करना है तो आप उसको enable कर सकते हैं नथा disable कर सकते हैं और यहां पर इसका mic लगेगा जिस तरीके से इसका mic लगा हुआ है उसी प्रकार से इसका mic लगेगा actually यह हम लोग इसी तरह से use करते हैं और यह सारे जितने भी हैं इन लोग हम लोग काफी दिनों से use कर रहे हैं उसके बाद का ही मैं experience आप लोगों को बता रहा हूँ तो इसके price की अगर हम बात करें तो यह आजाता है करीब करीब 2200 से 2500 के आसपास में हमेशा vary कर रहा होता है इस तरीके से यहां से इसका volume कंट्रोल होगा इस तरीके से और सिर्फ 3.5 अलग से इसको power देने के ज़रूरत नहीं होती है इसके अंदर कोई lights वगेरे नहीं है लेकिन sound में कमाल का sound है इसका तो इस budget range के अंदर अगर आपने इसको सुन लिया तो jabronics आपको बिलकुल भी पसंद आने वाला नहीं है लेकिन इस budget के अंदर यह बहुत अच्छा है नॉर्मल में इस से उपर अगर हम जाते हैं इसी brand का pro के अंदर E900 pro के अंदर तो इसमें खास बात क्या है तो इसके अंदर actually USB headphone है सबसे पहला USB भी इसके अंदर लिड मिलती है और आपको और यह 3.5 लिड भी मिलती है दोनों ही इसके अंदर लग जाती है तो USB से आप जो है इसमें supply देंगे यह USB type C इसके अंदर लग जाता है यह बहुत अच्छी बात है कि type C मिल रहा है और जब आप इसको connect करेंगे मानले जब आप इसको supply देंगे तो इसके अंदर यह दोनों तरफ यह हलकी सी red color की light जलती है इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे और इसके अंदर जो है headphone के अंदर ही आपको जो है volume मिलेगा यहां पर side में volume मिल जाता है और यही पर माइक के लिए unable, disable करने के लिए एक buttons मिल जाती है तो यह जो इसको supply दी जा रही है इसको driver को तो इसका मतलब यह नहीं है कि यह सिर्फ supply देने के लिए इस भी है अगर आप laptop या फिर mobile से connect करते हैं तो USB से ही sound इसमें आ जाएगा USB के माध्यम से ही audio भी आ जाएगा यानि music वगरा आप सुन सकते हैं songs वगरा का मजा ले सकते हैं तो अगर USB से ही इसके अंदर sound भी आ जा रहा है और supply भी इसको मिल जा रही है तो हमें यह 3.5 देने की क्या जरूरत है तो इसका उस वक्त जरूरत पड़ती है जैसे मान लीजिए कोई भी हम video editing कर रहे हैं या gaming कर रहे हैं तो USB से अगर हम इसका sound ले रहे हैं या फिर mic से हम या इसके mic को use कर रहे हैं तो उसके अंदर थोड़ा delay का सामना करना पड़ेगा उस delay को खतम करना चाहते हैं तो USB के साथ में ही आपको 3.5 वाला jack भी लगाना पड़ेगा या या ये lead भी लगानी पड़ेगी जब इस lead को लगा देंगे तो delay खतम हो जाएगा या इसके माध्यम से जाने लगेगा तो दोनों ही तरह से ये बहुत ही बहतर है प्रो का जो कुशन है ये इतना बहतरिन है इतना सॉफ्ट है कि कई सारे बहुत ही महंगे महंगे ब्रांड का हमने 25-25 हजार का भी देखा हुआ है headphone उसके भी इतने बहतरिन कुशन नहीं होते है जितना की बहतरिन इसका कुशन दिया हुआ है इससे थोड़ा सा जो नॉर्मल वाला है एक्सा का E900 इसका खुशन थोड़ा सा hard जरूर है लेकिन इसका ये pro है तो actual में pro है हर चीज से pro है माइक की quality, audio की quality हर चीज से pro है लेकिन इसका price इससे हमेसा करीब करीब 1000 रुपे जादे रहता है तो ये मान करके चलना पड़ेगा, ये 2200 का अगर मिलता है तो ये pro जो है 3200 के आसपास मिलेगा, अगर ये 2500 मिलेगा तो ये 3500 रुपे के आसपास मिलेगा, 1000 रुपे महँगा मिलता है, लेकिन ये वाकई में अगर आपको गेमिंग के लिए pro लेबल का एक अच्छा सा experience के साथ में अगर आपको चाहिए headphone तो आप इसको बिल्कुल consider कर सकते हैं मज़ा आ जाएगा तो ये तो था माइक के साथ में जो की गेमिंग्स के लिए या फिर हम वीडियो कॉलिंग के लिए यूज करते हैं अब उसके बाद हम बात करते हैं monitoring headphone monitoring headphone में हमारा सबसे पुराना है ये सेमसन का सेमसन का SR850 SR850 model अगर आप लेते हैं तो ये model हमेशा combo pipe में आता है दो के साथ में ये आता है दोनों एक साथ आते हैं नीचे यहां पर जो आप देख पा रही है पाइकिंग उस पाइकिंग के अंदर ये दोनों ही मिलते हैं और अगर आप सिंगल लेते हैं तो इसका दूसरा model है जो कि दिखने में हर तरह से सेम ही नजर आएगा वो इसका मिलता है SR950 यानि कि ये SR850 से वो SR950 मिलेगा जो कि सिंगल आपको मिलेगा लेकिन SR850 लेंगे तो ये आपको दो ही लेना पड़ेगा क्योंकि ये combo pack आता है इसका sound actually चुकि ये monitoring headphone है तो monitoring headphone में क्या होता है कि ये अपने तरफ से कुछ भी बनाता नहीं है actual जो sound आपको आपका computer लेप्टप का जो audio है जो आपके video में actual जो audio है वो actual देने की कोसिस करता है ताकि इसके हिसाब से आप audio को manage कर सके उसको tune कर सके बहतर ढंग से लेकिन बाकी जो ये gaming बाले जो headphone थे इन सब में ये अपने तरफ से audio को बनाने की कोसिस करते है लेकिन इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं होता है बिलकुल actual original आवाज मिल करके आती है और इसके अंदर कोई भी driver बगएर नहीं होता कोई USB बगएर नहीं होता direct लगता है और direct जो original आवाज होती है वो आपको सुनाई देती है ताकि उसके आप चेंज बगएर कोई भी चीज बेस ट्रेबल या कोई भी चीज अगर कम जादे है तो उसको मैनस करके आप audio को एक best audio बना सकें तो ये सेंसन का आने वाला अगर हम SR 850 लेते हैं तो दोनों आज की rate में 5000 रुपे 5000 में मिल रहे हैं आज की rate में 5000 से 5000 रुपे के ये दोनों ही मिलते हैं यानि 2500 रुपे का एक हुआ लेकिन एक नहीं मिलेगा आपको ये दोनों लेना पड़ेगा वहीं पर सिंगल अगर SR 950 लेते हैं सिंगल तो वो करीब करीब 3500 के बीच में हमेशा वैरी कर रहा होता है तो एक लेते हैं तो 3500 रुपे खर्च करना पड़ेगा 950 लेना पड़ेगा दोनों लेते हैं तो 5000 रुपे खर्च करना पड़ेगा ये दोनों ही मिल जाएंगे तो 25-2500 के एक मिल जाएंगे इसके बहुत ही लाजवाब रेजल्ट है ये करीब 4 साल से हम लोग यूज़ कर रहे हैं और कुछ भी नहीं हुआ है बस एक के अंदर थोड़ा सा यहां पर ये नीचे लगा रहता है वायर और ये इसको होल्टर लगा रहता है तकि ये तूटे ना और ये तूट गया है तूटा नहीं है, हाँ तूटी गया है कर से कह सकते हैं वायर नजर आ रहा है लेकिन दूसरा जो है बिल्कुल परफेक्ट है तो हो सकता है कि किसी की गलती के वज़े से सभी हमारे फैमिली मेंबर के लोग यूज करते हैं तो हो सकता है कि किसी से खिच गया हो तो ये गलती हो सकती है बाकी ये करीब चार साल से हमारे पास है बहुत अच्छा रहा, इसके अंदर हम सिकायत की अगर हम बात करें, तो चुकि ये चार साल से यूज़ कर रहे हैं, कई बार गर्मियों में पसीना वसीना लगने के वज़े से कि आखिर में क्यूं, इसका जो कुशन है, थोड़ा सा हार्ड हो गया है, तो ये पॉसिबिल्टी बनती है, कि ये हो सकता है, पसीना वगरे लगने के वज़े से हार्ड हुआ हो, पहले उतना हार्ड नहीं था, लेकिन अब ये हार्ड हो गया है, थोड़ा सा, इसलिए जो लोग लगा रहे हैं, जिनको आदत पड़ी हुई उनको प्रब्लम नहीं है, लेकिन जो लोग नए आ रहे हैं, अगर कोई नए इसको यूज करना चाहेगा, तो थोड़ा सा इसका कुशन परिशान कर सकता है, नहीं तो क्वालिटी वाकई में मॉनिटरिंग के लाइक है, बहुत ही बढ़ियां क्वालिटी है, और बहुत ही अच्छा साउंड है, उसके बाद हम बात करते हैं मॉनिटरिंग हेड़फोन के अंदर ही ये सेनाइजर का HD 206 206, यानि HD 206 नंबर, इसका भी दो है हमारे पास, रिजन उसका ये है कि ये जो है ये 1500 रुपे के आसपास में ये आ जाता है, और ये क्वालिटी जब आप इसका देखेंगे, तो दिखने में जो क्वालिटी है, बड़ा ही एवरेस सी लगती है, ये क्वालिटी से आप सैटेसफाइड जादे नहीं होंगे, क्योंकि इसकी क्वालिटी चीफ सी लगती है, दिखने में, लेकिन इस बजट के अंदर जो इसका साउंड है वो इतना बहतरिन है कि बहुत जादे स्टूडियो में आप इसको लगे हुए देख सकते हैं, लोग यूस करते हैं बहुत ही बहतरिन साउंड है चुकि ये भी मॉनिटरिंग ही है तो जैसे कि मैंने बताया आपको कि मॉनिटरिंग हेड़फोन जैसा आवाज होता है अक्चुल वरिजनल आवाज देने की कोसिस करता है लेकिन अगर हम इन दोनों मॉनिटरिंग हेड़ में ज़्यादे बिखते हैं इस सेनाइजर का 206 चुकि 1500 का ही मिलता है तो ये बहुत ज़्यादे मार्केट में बिखता है और इसका वायर बहुत लंबा मिल जाता है आपको ये बहुत बड़ा बेनिफिट जो है आपको देखने को मिलेगा तो कही ना कही 1500 रुपे के अंदर अगर आपको चाहिए एक अच्छा सा हेटफोन तो आप ले सकते हैं लेकिन दोनों के अंदर अगर कंपेरिजन करेंगे तो सेम वैल्यूम पर अगर आप इसको लगाते हैं दोनों को लगाते हैं तो ये सेमसन का आवाज थोड़ा सा बुष्ट मिलेगा आपको थोड़ी सी जादे मिलती है और इसकी आवाज थोड़ी सी सेमसन के पिक्षा कम मिलती है तो ये चेंजिंग दोनों में देखने को मिलेगा और थोड़ा सा इसके अंदर आवाज थोड़ी सी अच्छी आपको मिलेगी बूश्ट हो करके जादे मिलेगी अच्छी नहीं जादे मिलेगी लेकिन इसके अंदर डीब बेस मिलता है और इसका जो सेमसन का जो साउंड है वो सुनने में बहुत ही मीठा लगता है बहुत ही खुबसूरत आवाज लगेगी, बहुत अच्छी साउंड जो है आपको देखने को मिलेगा और इसके अंदर ये भी बहुत अच्छा है, लेकिन इसके comparison में थोड़ा सा down है इसका मतलब ये नहीं कि ये price में down है, इसलिए down है actual में दोनों को एक साथ जब हमने test किया, तो ऐसा हमको मिला तो दोस्तों इस तरीके से थे हैं हमारे सारे के सारे headphone आप ये ना समझना, मैं इसको use करता हूँ लिया हूँ, इसलिए आपको लेना चाहिए अगर आप और किसी को test किये हैं, तो उसको buy कर सकते हैं लेकिन इसको हम लोग चेक किये हुए हैं, इसके अलामा और जितने भी headphone है उसके बारे में हम उतना नहीं कह सकते क्योंकि उसको हमने use नहीं किया हुआ है ये सब हम लोग use कर रहे हैं, चार सालों से लेकर के अब तक जो है कोई एक साल से हमारे पास है, कोई दो साल से है, कोई चार साल से है और हमारा ये experience रहा, और ये सारही बहुत ही बैतर है थोड़ा सा ये budget के हिसाब से, जिनको कम budget है, वो जिबरोनिक्स को buy कर सकते हैं लेकिन quality जिनको चाहिए, वो इनमें से कोई भी buy कर सकते हैं आपको समझ में आया होगा, कि आपको कौन सा लेना चाहिए आपके हिसाब से कौन सा बेस्ट हुआ, प्लीज आप comment में ज़रूर बताएं इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस ट्रीडियोज ले करके आता रहता हूँ मैं मिलता हूँ नेक्ष्ट की से और छी इन्फ़इड वीडियो के साथ में पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यबात करता हूँ, आपका दिन सुभव